हेलो फ्रेंड, मैं रेखा Meher Garden से आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ आप बहुत ही अच्छे होंगे और गार्डनिंग में मस्त होंगे। और क्या कहूँ दोस्ती, दोस्तों, नवरात्रियाँ चल रही हैं और ये जो फूल हैं और ये जो प्लांट हैं हमारे जीवन में सुख समृद्धि लाते हैं। ये जो फूल हैं और जो कि भगवान जी को बहुत ही पसंद है, माता रानी को ये प्लांट बहुत ही अच्छे लगते हैं। हमारे घर में सुख समृद्धि आती है, इन प्लांटों को देख के पॉजीटिव एनर्जी आती है। तो आज मैं कुछ ऐसे प्लांट बताऊंगी दोस्तों जो कि कटिंग से भी लग जाते हैं और आप अपने घर में नर्सरी से भी ला के लगा सकते हैं। तो ये जो प्लांट है बहुत आसानी से दोस्तों कटिंग के थ्रू लगाए भी जा सकते हैं, चाहे वो हिबिस्कस हो और चाहे वो समी का प्लांट हो। तो आज मैं कुछ ऐसे प्लांट बताऊंगी जो कटिंग से या आप नर्सरी से ला सकते हैं, वो भी बहुत ही शुभ पौधे होते हैं। तो नंबर वन पर जो प्लांट मैं शेयर कर रही हूँ दोस्तों, ये हिबिस्कस है, गुड़हल, जो कि बहुत ही बहुत ही अच्छा फूल होता है, जो कि माता रानी को बहुत पसंद है। भगवान को ये प्लांट अर्पित फूल चढ़ाया जाता है, जो कि कटिंग से दोस्तों लग जाता है। नर्सरी से भी आप ला सकते हैं, नर्सरी में बहुत ही अच्छे रेट में, सस्ते रेट में मिल जाता है। इसको लगाने के लिए आपको दोस्तों कोको पीट लेनी है और रेत लेनी है और एक हिस्सा बालू लेनी है। कटिंग को लगाने के लिए आपको एक पेंसिल के आकार की कटिंग लेनी है पेन, और उसको कटिंग को तिरछा काटना है। और दोस्तों एलोवेरा को यूज करना है रूटिंग हार्मोन्स की जगह। एलोवेरा लगा लेंगे तो आपकी कटिंग दोस्तों में फंगस नहीं लगेगा। तो ये जो गुड़हल है आप अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करें। नेक्स्ट प्लांट शुभ पौधों में माने जाने वाला पौधा है दोस्तों शमी का प्लांट, जो कि पॉट में लगा सकते हैं, ज़मीन में लगा सकते हैं। बहुत ही शुभ पौधा होता है दोस्तों। और बोलते हैं 101 पत्तियां अगर आप बेल बेल की बेल पत्र की चढ़ा रहे हैं और शमी की एक पत्री पत्ती सौ सौ बेल पत्रों के बराबर मानी जाती है। ये शमी का पौधा भगवान शंकर जी को बहुत ही पसंद है दोस्तों। इसकी एकमात्र पत्ती चढ़ाने से हमारे बहुत ज़्यादा कष्टों को दूर करता है। ये भगवान जी को ये बहुत पसंद होता है। और ये शमी का वृक्ष बहुत ही अच्छा और पॉजीटिव एनर्जी लाके हमको देता है। तो दोस्तों ये जो प्लांट है नर्सरी में भी आपको बीस पच्चीस रुपए में मिल जाएगा और आपको कहीं इसकी कटिंग भी मिल जाए ना तो आप इस तरह से इसको लगा दें। कटिंग को ध्यान रखें कि छाया में रखें दोस्तों। अगर आपके यहाँ टेम्परेचर ज़्यादा हो रहा है तो ये समय आप कटिंग ना लगाएं। और अगर दोस्तों आपके यहाँ बारिश हो रही है और मौसम अच्छा है, ठंडा है, तो आप कटिंग को ज़रूर लगा लें। अभी भी ये कटिंग लग जाएगी। तो समी के पौधे को भी आप लगा सकते हैं।
शुभ पौधों में जैसे कि बोला जाता है मनी मनी प्लांट पैसे को अट्रैक्ट करता है और घर में सुख समृद्धि लाता है। मनी प्लांट को लगाना हर कोई पसंद करता है, कि माना जाता है कि वास्तु के अनुसार भी ये प्लांट बहुत ही शुभ होता है। इसकी छोटी सी छोटी कटिंग को आप लेना है और कहीं भी सॉफ्ट सॉइल में लगा देना है जहाँ पे मॉइस्चर हो सॉइल में, और आप वहाँ लगा देंगे। ज़्यादा पानी नहीं डालना है दोस्तों, ध्यान रखना है। और आपको ऐसी जगह पे रखना है ये कटिंग जहाँ पे छाँव हो, और डायरेक्ट सन में बिल्कुल भी मनी प्लांट को कभी भी ना रखें। मनी प्लांट को सेमी शेड में रखें जहाँ पे इनको ब्राइट लाइट मिले, तो मनी प्लांट को आप लगा सकते। नेक्स्ट शुभ पौधा है जो दोस्तों बॉम्बो का प्लांट, ये लकी बॉम्बो है जो कि मिट्टी में भी लगाया जाता है और आप लकी बैम्बो को आप पानी में भी ग्रो कर सकते हैं। इसकी छोटी से छोटी कटिंग लग जाती है दोस्तों, इसके नीचे से भी बेबी प्लांट निकलते हैं या फिर आप कटिंग से लगा सकते हैं। यहाँ पे भी बॉम्बो की एक वैरायटी है, ये है बुद्धा वैली बॉम्बो, तो इस प्लांट को भी आप लगा सकते हैं दोस्तों, नर्सरी में भी मिल जाता है और इस ये रूट डिवाइजन से भी लगाए। इसके बहुत सारे प्लांट निकलते रहते हैं, तो ये इसको भी लगाएं, ये बहुत ही शुभ पौधा माना जाता है। तो बांस के पौधे को भी आप अपने गार्डन में लगा सकते हैं। नेक्स्ट शुभ पौधा है दोस्तों केले का पौधा, जो कि विष्णु भगवान जी को बहुत पसंद होता है। कहते हैं भगवान विष्णु को केले का, बृहस्पतिवार के दिन केले की पूजा करने से भगवान विष्णु हमारे पर हमारी कृपा बनी रहती है। माता लक्ष्मी को भी ये प्लांट बहुत पसंद है और इस प्लांट को आप अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करें और पूजा के लिए भी ये प्लांट बहुत ही शुभ पौधा होता है। एक प्लांट लगाएंगे तो अनेक प्लांट बनते रहते हैं, जिसके डिवाइजन से आप एक से अनेक प्लांट बना सकते हैं। नेक्स्ट प्लांट है शुभ पौधों में माना जाता है ये अर्क का पौधा। दोस्तों बहुत ही शुभ पौधा होता है, इसको आप अपने गार्डन में ज़रूर लगाएं। ये सफ़ेद अर्क का है, इसके फूल भगवान शंकर को बहुत पसंद है और ये मैंने पॉट में लगा रखा है दोस्तों। और ये सीड के थ्रू भी लग जाता है, इसके सीड बनते हैं, बड़े-बड़े से सीड बनते हैं, एक गुजिया जैसा शेप लेता है, वो सूख जाने पर आप इसके बीज लगा देंगे तो ये लग जाएगा। नेक्स्ट प्लांट है शुभ पौधों में माने जाने वाला ये धतूरा का पौधा। दोस्तों बहुत ही शुभ पौधा होता है, इसके फल भगवान शंकर जी को बहुत पसंद है और इसके शिवरात्रि पर इसके ये फल बहुत चढ़ाया जाता है दोस्तों। इसमें वाइट कलर के फूल आते, फूल के बाद ही दोस्तों फल बनते, बहुत सारे फल बने हुए हैं। मैंने एक छोटी सी टोकरी में इसके बीज को बोया था और उसके बहुत सारे प्लांट दोस्तों निकल आए हैं। तो ये शुभ पौधा आप अपने गार्डन में ज़रूर लगाएं। इसमें देखिए दोस्तों कितने सारे प्लांट निकल आए हैं। बस बच्चों से ये प्लांट को थोड़ा दूर रखें।
नेक्स्ट शुभ पौधों में ये है तुलसी जी। भारतीय मान्यताओं के अनुसार हर घर में दोस्तों तुलसी को लगाया जाता है। तुलसी लगाना पॉजिटिव एनर्जी देता है, मेडिसिनल प्लांट होता है दोस्तों। और ये बीज से इसके ये मजरी होती है जिससे बहुत सारे बीज निकलते रहते हैं। जब आपके ये बीज सूख जाएं, सूखने के बाद आप इनको इस तरह से लेंगे तो इसमें काले काले कलर के बीज रहते हैं, जिनको आप कहीं भी किसी भी पॉट में डाल देंगे तो जब समय होगा तो इसके बीज अपने आप ही दोस्तों निकल आते हैं। और नर्सरी में भी ये दस बीस रुपए में ये पौधा मिल जाता है। सेमी शेड में रखें, छांव में रखें और पानी को मेंटेन करते रहें। मॉइस्चर लविंग प्लांट है तुलसी जी को आप अपने गार्डन में दोस्तों ज़रूर से ज़रूर लगाएं। नेक्स्ट प्लांट शेयर करूंगी दोस्तों अपराजिता। बहुत ही शुभ पौधा माना जाता है, पॉजीटिव एनर्जी लाता है, सुख समृद्धि आपके घर में बनी रहती है। इसको इसको विष्णु कांता, शंख पुष्पी और बहुत ही नामों से जाना जाता है ये अपराजिता। ये दो कलर के फूल इसमें देखे गए हैं और मटर के जैसे कि फली जो होती है दोस्तों, इसमें इसके शीड होते हैं, ब्लैक कलर के इसके शीड होते हैं, जिनको आप अपने गार्डन में लगा देंगे। एक बार आपके गार्डन में अपराजिता आ जाता है तो दोस्तों इसके अपने आप ही बहुत सारे सीड गिर जाते हैं, जिससे प्लांट बनते रहते हैं और ये बेलनुमा पौधा होता है, इसको ज़रूर लगाएं। नेक्स्ट प्लांट है कैसुला ओवाटा का प्लांट है दोस्तों, अपने गार्डन में इसको ज़रूर ऐड करें। ये बहुत ही शुभ पौधा होता है। इसका इसका एक छोटी वैरायटी आती है जिसको जेड प्लांट भी बोलते हैं दोस्तों। ये बहुत ही शुभ और लकी प्लांटों में माना जाता है। धन को अट्रैक्ट करने वाला ये पौधा सुख समृद्धि लाता है, पॉजीटिव एनर्जी देता है। वास्तु के अनुसार lucky plant को, जेड प्लांट को आप अपने गार्डन में ज़रूर लगाएं दोस्तों। कटिंग से लग जाते हैं, इसकी बोनसाई भी बना सकते हैं और टोपियारी भी बना सकते हैं। इसको बहुत ही सुंदर शेप में आप अपने गार्डन में लगा सकते हैं, तो जेड प्लांट को ज़रूर लगाएं। नेक्स्ट प्लांट है दोस्तों ये है रोज़ का प्लांट। रोज़ भी बहुत ही शुभ पौधा होता है, भगवान जी को पसंद होता है। रोज़ गुलाब का फूल हर कोई को पसंद होता है। तो इस तरह के प्लांट आप अपने गार्डन में लगाएंगे तो दोस्तों पॉजीटिव एनर्जी आएगी। आपको मेरी शेयरिंग अच्छी लगी हो तो मेरे सब्सक्राइब करें और अपना ध्यान रखें और ये शुभ पौधे ज़रूर अपने गार्डन में ऐड करें, जहाँ से कि हमें बहुत ही सुंदर सुंदर फूल मिलें, जिससे कि हम अपने घर में पॉजीटिव एनर्जी लाएं और भगवान जी को भी ये फूल अर्पित करें। अपना ध्यान रखें। बाय।